एक पटक एक राजा सिकारी कुनें ते आफनु बंधुकलेर जंगल बाड़ा जांदाई करेका थिये सिकार टाडा टाडा देखेना राजा राजार उनका सेन हारू बिस्ताराई कहना जंगल मा परवेश करे उने केही टाडा मा त्रगएका थिये कि उनले केही ढाको रूलुके कठामा देखे नजीके कुरुकमा बसे को सुगाले उहां कहां पुगे पची बन्या समातमोस एउटा राजा आउदाई चा उहां संग सेन हारू बनी चा सामान लुटा छित्टे आउणोस छित्टे आउणोस पंदे सुगा कुराया सुगा को आवास सुनेरा सभे डाको रू रुट टीर करेको देखे र रुट रूट का शीपेहरु भागे र देरी डाडा सम правू दोल्यो भागे राणी अगाडी के उड़ा ठुडो रूप देखियो केई समय आराम गणा रूप मा गएयो रूप खो छो मा पुपने बितिके ते रूप मा बसेगो सुगा लेपनियो आउनोस राजा आउनोस हामरो गाउमा स्वागत्छा वित्रा आउनोस पानी प्यूनोस राणाम गणोस सुगा को यो कुरा सुनेरा राजा आचमा मा परे रस्वस न थाले कि योटे चात्याद दोई प्राणी को बेवार मनी एती फरक कसरेउना सक्छा राजा लेके बुझ न सकेना उनले सुगा को प्रामानी रगाउं को सुपरी मा पित्रगाई एक बेक्ति को नजिक मा बसे राफनो संपोन कथा सुनाए और विस्तारे हजो इतुई सुगा को ब्यावार मा किने ती धिना भीना था चा उक्त बेक्तिले तहिरे फुर्वक सबही कुरा सुनी रवने राजा के ही विना संगत को प्रभाव मात्रम डाकोर संग बसे रा सुगाले पनी डाको जस्ते बेवार गरना थाले कचा राफनो भासा बोलना थाले कचा और थात मानीस आफो बसे को परिवेश सस्ते बन्चा, पन्ण को ताप्परे रियो हो कि बिद्वान को संगत्मा बसता मुर्खा पनी बिद्वान बन्चा, रब बिद्वान पनी मुर्खा को संगत्मा बसे मां मुर्खा पनी आऊंचा, तेसले हमीले स्वचे राफ नो सिमा ब